तो आज मैं आप रोगों के साथ छोले बटूरों की रेसिपी शेयर कर रही हूं तो चलें सबसे पहले बटूरे का आटा घुन लेते हैं तो यहाँ पर मैंने एक किलो मैदा लिया है, फोर टेबिल स्पून सूजी लिये, हाफ टी स्पून शुगर लिये और इसके इलावा हाफ टी स्पून ही यहाँ पर मैंने बेकिंग सोडा लिया है और इसके इलावा मैं आपे हाफ टी स्पून ही सॉल्ट एट करूंगी और फोर टेबिल स्पून घी आट करूंगी और इसको अच्छे से मिक्स कर लूँगी ताकि घी आटे में अच्छे से मिक्स हो जाए तो चलें अब इसको मिक्स कर लेते हैं तो देखें, आटा अच्छे से मिक्स हो चुका है, अब हम इसमें हाफ कप के करीब दधी अट करेंगे, और इसको भी अच्छे से मिक्स कर लेंगे, और पिर जितनी हमें नीड होगी, उससहाब से पानी अट करके इसको गूण लेंगे, इसको बहुत सकत नहीं गूणते, बट लूरे फूले यहाब आठा घुन लेते हैं कि हमारा आठा अच्छा सब घुन चुका है हम इसको पर से ग्रीस करके और दो घंटे सैट होने के लिए छोड़ देंगे तो चले जब तक छोले की प्रिपेशन कर लेते हैं चोले के इंग्रीजिन देख लेते हैं यहाँ पर मैंने हाफ केजी उबले हुए चैने लिए हैं मेरे फ्रोजन है उसके इलावा थ्री टेमेटोस लिए हैं जिनका मैंने हलका सा ग्रेंड कर लिया था टू मीडियम साइज अनियन लिए और वन टेबिल स्पून पिसी हुई लाल मिर्चे लिए हैं हाफ टेबिल स्पून हल्दी लिया है डु टेेबेल इस्पून धनिया लिया है और टुटेबल स्पून जिंजर गार्लिक पेस्ट लिया है वाओन टेबल स्पून आमचूर लिया है और उसके इलावा मैं यहाञा पर मिENT जाला लिया Chinese जिसमें मैंने तेजपात के पते, जीरा, दारचीनी की लकडी और बड़ी इलाइची और छोटी इलाइची लिए तो चलें अब प्रिप्रिशन की तरफ चलते हैं तो यहां पर मैंने हाफ कुप की करीम ओई लिया था जिसमें गरम मसाला एट करकर इसको थोड़ा सौटी करूंगी और उसके बाद इसमें अनियन को फ्राइ कर लिए तो प्यास फ्राइ हो गई है हमें गोल्डन ब्राउ नहीं करनी थी अब हम इसमें हल्दी आइड करेंगे और उसके बाद सारे ड्राइ इंग्रीडियंट आइड कर लूँगी और उसको थोड़ा सा फाइफ मिंट के लिए भून लूँगी ताकि उसके मसालों की स्मेल खतम हो जाए और उसके बाद फिर वैट इंग्रीडियंट एड करूँगी यानि जिन ज मसाले की स्माल बिल्कुल खतम हो जाए और इसका रोवन उपपर आजए तो हमां मसाले अची से भुन चुका है अब मैं इस पॉइंट पर इसमें सॉल्ट एट करूंगी और यहाँ जोली पीरों के चनलों में धोड़े से ओगउ को चनल यूजकन यूज्ड करते हैं ताकर उसका इसालन थोड़ा घड़ा और बहुत अच्छा सा बने तो जब इहां है थोड़े ओप्र कुक चैनल अई यह पर फ्रोजन चैने आट के हैं आप अगर नॉर्मल यू चैने इस्तिमाल करें तो इसको फाइफ में पकाकर फिर उसके बाद तरका लगाएं यहां पर मैं टैन मिंट्स इसको दूंगी और उसके बाद खोल की देखते हैं तो यह देखें टैन मिंट्स गुज़र चुके है और हमारे चैनों का सालन बिल्कुल रैडी है हम इसको फुल फ्लेम करके फाइफ टू टैन मिंट्स के लिए पकाएंगे ताकि जिसका पानी है वह भी अच्छे से पगज है और इसके पाद इसमें तरका लगाएंगी तो चैने हमारे चैने बिल्कुल रैडी हो चुके आप लगा लेते हैं यहां पर मैं शिक्स टेबिल स्पून के करीब इसमें घी आइड करूंगी और उसके बार घी को जादा गरम नहीं करूंगी वह ना तड़का जो है इसमें हरी मिर्चों का लगता है तो वो उड़ने लगती है तो इसलिए मैं बस 6 डेबल स्पून यहाँ पर घी अड़ करकर और इसमें 3 साबुत हरी मिर्चे अड़ करके तो यह बहुत दिर पकाएंगे नहीं वन्हाँ मसाला उड़ने लगेगा तीस्पून ही गराभ मसाला एड़ करूंगी तो चलें अब तड़का लगा लेते हैं तो देखें हमारे छोले बिल्कुल रैडी हो चुके हैं बिल्कुल रैडी है इसमें तरका और भी लग चुका है आप चलें बटूरे की प्रिपेशन की तरफ चलते उसका आंटा भी सैट हो चुका होगा तो यहां पे मैं सबसे पहले पेड़े बनाके रख लूँगी सारे और इसको 10 minutes के लिए पेड़े बनाने के बाद भी छोड़ दूगी ताके भी बिल्कुल सैट हो जाए तो मैं इसको बिल्कुल लाइट हैंड से बेल लूँगी और इस बटूरो का साइज जादा बड़ा नहीं होता तो मैं नॉर्मल साइज ही रखोंगी तो चलें इसको बेल ल अगर थोड़ा राइज हो जाए उसके बाद इसको साइट से हलके हलके हाथ से प्रेस करकर हम घुमाते रहेंगे ताकि यह अच्छे से फूल जाए तो चलें हम इसी तरह सारे भटूरे फ्राइब कर लेते हैं और दिखाते हैं तो देखें हमाई भटूरे फ्राइब हो गए हैं कितने अच्छे से फूले फूले और इसका थोड़ा डार्क ही कलर रखते हैं तो चलें इसी तरह एक और बना लेते हैं तो देखें हमाई भटूरे बिल्कुल राइडी है तो चलें अब हम चैनल सर्फ कर लेते हैं तो देखें हमाई छोले बाटूरे बिल्कुल राइडी है आई होप आप लोगों को यह वीडियो जरूर पसंद आएगी तो जरूर ट्राय करें और कमेंट सेक्शन में लाजमी बताएं कि आप लोगों को कैसे लगे तो मेरी वीडियो को लाइक करें शेयर करें और मेरी चै थैंक्स ववाचिंग थैंक्स ववाचिंग